हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो का क्वेश्चन है कि if a square plus a plus one is equal to zero, then find करना है a to the power six minus one upon a square plus one का वैल्यू कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन भी दिया हुआ है, option A zero, B one, C minus one, D two. तो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों बहुत ही सिंपल है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व किया जा सकते हैं। तो देखिए a to the a to the power six minus one, इसको हमने तोड़ सकते हैं a cube minus one into a cube plus one. कैसे? A square plus b square, sorry दोस्तों, a square minus b square का फॉर्मूला, तो a plus b into a minus b. इसी तरह से इसको माइनस को आगे ले लिया तो a cube minus one into a cube plus one, नीचे है ए स्क्वायर प्लस वन, इसको रहने दीजिए। उसके बाद देखिए ए क्यूब माइनस वन, तो ए क्यूब माइनस वन को कैसे लिख सकते हैं, a minus one into a square plus a plus one. तो देखिए a cube minus b cube का फॉर्मूला है a minus b into a square plus a b plus b square. तो इसी फॉर्मूला से इसको तोड़ दिया इन ए क्यूब माइनस वन को, और बाकी पड़ा है ए क्यूब प्लस वन और नीचे है ए स्क्वायर प्लस वन। अब देखिए दोस्तों a square plus a plus one का वैल्यू है जीरो, तो यहाँ पर a square plus a plus one का वैल्यू जीरो बैठाना है। तो ए माइनस वन इंटू इसका वैल्यू जीरो है, उसके बाद ए क्यूब प्लस वन, नीचे है ए स्क्वायर प्लस वन। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जीरो आ गया, तो इन सभी पार्टों का जो आंसर हो जाएगा वो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर जीरो आपका आंसर है। तो देखिए यहाँ पर जीरो है, और एक बार दिखा देते हैं, तो जीरो से इन दोनों को गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और जीरो से आ, जीरो को ए स्क्वायर प्लस वन से डिवाइडेड करेंगे तो वो भी जीरो आ जाएगा। तो जीरो आपका आंसर है। तो ऑप्शन ए पे देखिए जीरो है, तो ये आपका आंसर है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें, और मेरा और आपका coaching centre smart study for career को सब्सक्राइब करना ना भूलें।